मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान में बीजेपी की प्रचंड जीत के बाद अब jdu के सांसद Modi-Modi के नारे लगा रहे हैं। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं news4nation. मुख्यमंत्री nitish kumar को यह तस्वीर थोड़ी विचलित कर सकती है, क्योंकि जिस मोदी को लेकर मुख्यमंत्री nitish kumar बयान देते हैं, उनकी ही पार्टी के सांसद Modi-Modi के नारे लगाते हैं। दरअसल राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में बीजेपी की जीत हुई है और इस जीत के बाद बीजेपी के नेता कार्यकर्ता तो काफी ज्यादा खुश हैं, वहीं jdu के सांसद sunil kumar pintu भी Modi-Modi के नारे लगा रहे हैं। sunil kumar pintu ने नरेंद्र मोदी की तारीफ करते हुए सोशल मीडिया पर लिखा है कि मोदी है तो मुमकिन है, मोदी है तो गारंटी है, और ये जनता ने प्रूफ कर दिया और इस पर जनता ने भी मुहर लगा दिया है। इसको लेकर जहां jdu के एमएलसी NEERAJ KUMAR उनसे इस्तीफे की मांग कर रहे हैं, तो वहीं मुख्यमंत्री nitish kumar भी अब सोच रहे होंगे कि उनके सांसद Modi-Modi के नारे लगा रहे हैं। jdu सांसद ने कहा है कि बीजेपी और भाजपा के कार्यकर्ताओं ने जो नारा दिया था वो नारा सही दिखता हुआ नजर आ रहा है। jdu सांसद के इस बयान के बाद पार्टी में घमासान शुरू हो गया। jdu के मुख्य प्रवक्ता और bihar के पूर्व मंत्री NEERAJ KUMAR ने पिंटू से इस्तीफे की मांग कर दी। नीरज ने कहा है कि अगर सांसद को मोदी है तो मुमकिन है लग रहा है तो इस्तीफा दीजिए और बाहर चले जाइए। दूसरी ओर नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा ने nitish kumar पर जोरदार हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि तीन राज्यों में हार का ठीकरा अब सीधे कांग्रेस पर फोड़कर jdu ने लोग nitish kumar को प्रधानमंत्री बनाने के छिपे एजेंडे को बाहर व्यक्त कर रहे हैं। बीजेपी नेता कहते हैं कि प्रधानमंत्री उम्मीदवार केसीआर को धराशाही हो गए हैं, अब nitish kumar की बारी है। उन्होंने कहा है कि जनता के तुष्टिकरण, धार्मिक उन्माद और जातिवाद की राजनीति को अस्वीकार किया है। क्षेत्रीय दल जातिवाद सोच से उभर नहीं पा रहे हैं। सदी के भारत को और 2023 के मतदान के लिए विकास सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। एक तरफ जहां नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा मुख्यमंत्री nitish kumar की पार्टी jdu पर निशाना साध रहे हैं, nitish kumar पर निशाना साध रहे हैं और कह रहे हैं कि ये 21वीं सदी है और 2023 की जनता उन लोगों को वोट देती है जिनके काम होते हैं, ना कि जातिवाद पे वोट देती है, ना कि तुष्टिकरण की राजनीति पे वोट देती है। वहीं दूसरी तरफ jdu कोटे के सांसद sunil kumar pintu ने जब से सोशल मीडिया पर नरेंद्र मोदी की तारीफ की है, मानो jdu के बीच घमासान शुरू हो गया है। एक तरफ जहां एमएलसी NEERAJ KUMAR ने उनसे इस्तीफे की मांग कर दी है, तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी ने भी sunil kumar pintu के इस बयान को लेकर और जदयू के इस तिलमिलाहट को लेकर जवाब दिया है और नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा ने किया है कि जदयू क्यों घबरा रही है। जदयू इस बात को भूल गई है कि अब ये इक्कीसवीं सदी है, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी है और यहाँ के लोग उसी को वोट देते हैं और अब के लोग उसी को वोट देते हैं जो विकास की बात करता है, जो साथ की बात करता है, ना कि जो तुष्टिकरण की राजनीति करता है। आने वाले 2024 के लोकसभा चुनाव में क्या कुछ होता है ये तो तस्वीरें बयान करेगी, लेकिन इन तीन राज्यों के चुनाव के परिणाम आने के बाद बीजेपी काफी ज्यादा खुश नजर आ रही है और महागठबंधन की सरकार घबराई हुई नजर आ रही है।